हेलो डियर कैंडिडेट, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। बात करते हैं लेखपाल भर्ती परीक्षा तिथि के संबंध में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि जो लेखपाल भर्ती के कट ऑफ पर है, काफ़ी जो है इस पे माहौल जो है बना रहा है और इसके संबंध में जो कैंडिडेट अचयनित थे उनके द्वारा याचिका भी दायर की गई थी और उस पर सुनवाई भी हुई थी। तो वो याचिका जो है पूर्ण रूप से खारिज कर दी गई थी और जो भी कैंडिडेट आयोग पर धरना प्रदर्शन करने की बात कर रहे थे, आयोग पर धरना प्रदर्शन काफ़ी कैंडिडेट के द्वारा किया भी गया है, तो वो चीज़ भी कहीं ना कहीं जो है एक तरह से ख़त्म हो चुकी है। तो फिलहाल जो है लेखपाल की परीक्षा तिथि जो 19 जून को आपका एग्जाम होना है, वो किसी भी तरीके से अभी आयोग के द्वारा ऐसे संकेत नहीं मिल रहे हैं कि आपका एग्जाम जो है परीक्षा टलेगी। फिलहाल जो है परीक्षा आपकी तय समय पर होगी। और अगर इसके जो है एडमिट कार्ड की बात की जाए तो यूपी लेखपाल के जो है एडमिट कार्ड लगभग जो है एग्जाम के आठ दिन पहले जो है एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे। इसके पहले एडमिट कार्ड आने की उम्मीद नहीं है। अब बात करते हैं UPSSSC PET 2022 विज्ञापन कब तक। तो पेट का विज्ञापन जो है आपका जून के लास्ट वीक में आने की पूरी पूरी उम्मीद है और ये जून के लास्ट वीक में नहीं आता है तो जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका विज्ञापन जरूर जारी कर दिया जाएगा। बात करते हैं पेट में कितना स्कोर होने पर आप मुख्य परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका जो पेट का स्कोर है वो आपको एक साल जो भी आपकी UPSSSC की भर्तियां आने वाली हैं उसके लिए मेन जो है आपका पेट का स्कोर हो गया है। तो आपका जो भी पेट का स्कोर है उसी के अनुसार आप मुख्य परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इसमें ये हो जाती है कि जो भी UPSSSC के द्वारा भर्तियां आ रही हैं एक साल के अंतर्गत, उसमें कितने पोस्ट हैं, तो लगभग जो है पंद्रह गुना या बीस गुना तीस गुना ऐसे ही कैंडिडेट बुलाए जाएंगे सभी भर्तियों में। तो यहाँ पर कैंडिडेट को चाहिए कि जो भी वो स्कोर कर रहे हैं कैंडिडेट, तो लगभग लगभग आप 95 परसेंटाइल के ऊपर ही अपना स्कोर करें, तभी आप मुख्य परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। और कुछ भर्तियां ऐसी भी हैं जहां पर बहुत कम पोस्ट हैं, वहां पर 99 जो परसेंटाइल है, 99 परसेंटाइल वालों को और 100 परसेंटाइल वालों को ही मौका मिल रहा है, बाकी लोगों को मौका नहीं मिल रहा है। तो परसेंटाइल जो है, जो नंबर होती है नॉर्मलाइज स्कोर, उससे काफ़ी बढ़ के आता है। तो यदि सिर्फ नॉर्मलाइज स्कोर की बात की जाए तो जो भी कैंडिडेट 80 और 85 के 85 स्कोर करते हैं वो तो सभी परीक्षाओं में शामिल हो सकते हैं। जो भी परीक्षाएं होंगी UPSSSC PET की, अगर आपके 85 मार्क हैं तो आप UPSSSC की लगभग जो कम पदों पर भर्तियां आती हैं उनमें भी शामिल हो सकते हैं। लेकिन यदि कोई अधिक पद पर भर्ती आती है तब भी कम से कम आपको 70 का टारगेट करके रखना है। 70 से कम यदि आपके अंक आ रहे हैं तो अभी लेखपाल की जो भी भर्ती है तो उसमें पदों की संख्या 8000 प्लस थी, इसलिए वहाँ पर जो है sixty two plus sixty two जो है नॉर्मलाइज स्कोर वालों को मौका मिल गया है। लेकिन इससे कम यदि चार हज़ार तीन हज़ार भर्ती आ रही है तो फिर मौका नहीं मिलेगा। लगभग 70 और 75 नंबर की कम से कम मिनिमम इतना तो लाने की पूरी पूरी तैयारी करें और हो सकता है तो लगभग लगभग 85 आप 100 में यदि ला सकते हैं तो इतना अंक लाएँ तभी आप UPSSSC PET की सभी भर्तियों में शामिल हो सकते हैं। यदि आप इतना स्कोर नहीं कर पा रहे हैं तो आपकी एक साल का जो आपकी मेहनत है वो बेकार चली जाएगी और आयोग पर धरना देने का इस बार जो है कोई भी मतलब नहीं निकला है, कैंडिडेट को कोई भी इसका बेनिफिट नहीं मिला है। तो कैंडिडेट को अभी टाइम है, UPSSSC का जो PET है अभी इसमें टाइम है और इसका जो है सितंबर में एग्जाम होना है। तो जो भी कैंडिडेट PET की तैयारी कर रहे हैं तो बेहतर ढंग से तैयारी करें ता, ताकि आप जो है अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें और जो भी UPSSSC की भर्तियाँ हैं उन सभी भर्तियों में विज्ञापन जो आए उनमें आप फॉर्म अप्लाई कर सकें और अपना जो है एग्जाम दे सकें। तो फ्रेंड्स ये हो गया आज का महत्वपूर्ण वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाले सभी वीडियोज का NOTIFICATION प्राप्त होता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।